गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं feet and claws of birds. Feet मतलब क्या है? उनके पाँव। और क्लॉस मतलब क्या है? उनके जो पंजे होते हैं, उनके जो पंजे होते हैं इनको क्लॉस बोलते हैं। Feet and claws of birds, birds के पाँव और पंजे के बारे में आज पढ़ेंगे। Birds use their feet and claws to walk, hop and sit on the branches of the tree. इनके बाल्स के जो फीट एंड क्लॉस जो होता है वो क्या करने में हेल्प करता है? वॉक करने में, चलने में, होप मतलब कुछ सोचने में, और सिट बैठने में। कहाँ पर? ट्री के ब्रांचेस में। बाल्स ट्री के ब्रांचेस में भी बैठते हैं ना, तो उनके पाँव और पंजे ये सब करने में हेल्प करता है। They also helps the birds to catch and hold their food. और एक क्या करने में हेल्प करता है, और एक, अ, अपने फूड को कैच करने में, अपने फूड को पकड़ने में भी हेल्प करता है। अपने, अ, फूड अपने, अ, पाँव से वो पकड़ कर खाते हैं कि नहीं, उनका कोई हैंड होता है उससे ही वो पकड़ के खाते हैं। पहले है preying birds. Preying birds like vulture and eagles have sharp claws with curved nails called talon to kill their prey and tear flesh. Preying birds मतलब क्या है? ऐसा वाला, हम्म, जो फीट एंड, uh, क्लॉस किसका होता है? वल्चर का एंड ईगल्स का। वल्चर का एंड ईगल्स का। ये, ये लोगों का, ये लोगों को क्या बोला जाता है? हम प्रीवियस चैप्टर में पढ़े थे ना, तो ये सबको स्कैवेंजर्स बोला जाता है, वल्चर एंड ईगल्स को। ये क्या खाते हैं? ये डेड एनिमल्स को खाते हैं, डेड एनिमल्स के मांस को खाते हैं। तो इसलिए इनका जो पाँव होता है कैसा होता है? बहुत शार्प। उनके जो क्लॉस होता है बहुत शार्प होता है, देखो पूरा शार्प होता है। एंड कॉर्प नेल्स, उनका नेल्स पूरा कॉर्प रहता है ऐसे करके। उसको क्या बोला जाता है? टेलॉन्स बोला जाता है। To kill their prey and tear flesh. और वो क्या खाते हैं? वो फ्लैश को खाते हैं। अभी perching birds. Perching birds like crow and sparrow have four toes. इन लोगों का फोर टोज रहता है, three in front and one at the back. इनका three in one, three, three जो है वो फ्रंट में रहता है और एक जो रहता है वो बैक साइड में रहता है। क्या इनका जो टोज होता है, toes. This helps them to perch on a branch of the tree strong and firmly.
तो इनका जो होता है कि क्या करने में हेल्प करता है? Help them to perch on a branches and branch of the tree strongly and firmly. वो जब ट्रीज के ब्रांचेस में बैठते हैं तो बहुत स्ट्रांगली पूरा उसको जबड़ कर वहाँ पे बैठते हैं। इसलिए इनका जो जो ये होता है क्या उनका जो टोस होता है तो ये बहुत आ, उनका थ्री जो होता है फ्रंट में रहता है और एक वन जो होता है वो बैक साइड में रहता है। Scratching birds. Scratching birds like hens and peacock have sharp claws and strong legs. Scratching birds मतलब कौन है? स्क्रैचिंग बाल्स मतलब क्या है, कौन है? हैंस एंड पीकॉक। इन लोगों का इन लोगों का जो क्लॉस होता है कैसा होता है? शार्प होता है। उनका जो क्लॉस होता है देखो पूरा शार्प होता है एंड लेग्स जो होता है वो स्ट्रॉन्ग होता है। This this helps them to scratch the ground to look for seed and worms. ये क्या करने में हेल्प करता है? स्क्रैच करने में। स्क्रैच मतलब क्या है बच्चों? किसी को खोदना या आ, कोई किसी को खोदने को अपने पैर से खोदते हैं कि नहीं? तुम देखे हो बच्चों, हैंड्स जो होते हैं अपने खाने को भी मिट्टी में अगर कोई ग्रेन्स रह गया हो कि कोई एक सीड्स गिरा हुआ हो तो उसको खोद खोद कर वहाँ से खाते हैं। तो इसलिए इनका जो लेग्स होता है बहुत स्ट्रांग होता है और उनका जो क्लॉस होता है बहुत शार्प होता है। तो उसको ऐसे खोद के ग्राउंड को खोद के क्या करते हैं, सीड्स या फिर कोई वॉर्म्स, वॉर्म्स मतलब जानते हो, तो सीड्स और वॉर्म्स को खाते हैं, मतलब वो जंतु जीव जंतु जो होते हैं छोटे छोटे, तो उस, उनको वो खाते हैं। Climbing like parrots and woodpecker have two of their toes pointing upwards and other two pointing downwards. इनका जो होता है इनका अलग सा होता है, पैरोट्स का और वुडपेकर्स का ऐसा रहता है। Two toes are pointed pointing upward, upward में रहता है और टू, टू पॉइंटिंग जो है, टू टोइस जो है वो डाउनवर्ड रहता है। This helps them to cling to trees. तो बच्चों ऐसे करके ये दोनों भी पढ़ना, wading birds and swimming birds, ये भी पढ़ना और डाउट होने से पूछना।